जय हिंद, Ram Ram. तो आज का वीडियो है upsi running को लेके, क्योंकि अभी लाइव सेशन जब हमने किया था तो बहुत सारे डाउट थे, तो वही डाउट क्लियर करने के लिए पांच वीडियो की सीरीज़ हमने तैयार की है। आप Instagram पे हमसे पूछ सकते हो, आप जो भी पूछना चाहते हो, आपके अंदर जो भी डाउट हो, ठीक है। उसके बाद आप कमेंट कर सकते हो कि अगला टॉपिक किस, अ, मतलब अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आपको, जिसमें आपको ज़्यादा डाउट होंगे। आज आपने जैसा कि थंबनेल पढ़ लिया है कि दौड़ की शुरुआत और अगर अभी कर रहे हैं हम लोग तो क्या रेस पूरी हो सकती है, टाइम चालीस दिन का है, रोज़ कितना दौड़ना है, किस समय दौड़ना है, तो हम पूरा एकदम पाँच से छः मिनट के अंदर आपको चीज़ें समझा देंगे और जो भी हम वर्कआउट यहाँ पे बता रहे हैं वो आप इजीली फॉलो कर सकते हो। सबसे पहली बात एक चीज़ ये समझो कि अपने दिमाग में एक ये माइंडसेट बना लो, जैसे कि आज मान लो आप, हम ये मान रहे हैं कि आप जो मेरा वीडियो देख रहे हो आज आपका पहला दिन है, आप इससे पहले कभी नहीं दौड़ रहे हो, हम ये मान के चल रहे हैं, ठीक है। आज आपका पहला दिन है, आपने एडमिशन लिया, आप रनिंग की स्टार्टिंग कर रहे हो। तो देखो पहला दिन है, हमारे पास अभी चालीस दिन है मिनिमम, ये तो कंफर्म आप रख के चलो कि चालीस दिन आपके पास है। चालीस दिन में रनिंग क्लियर करने का मतलब ये है कि आपको मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी और रिकवरी भी ज़्यादा चाहिए आपको। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे ये है कि दोनों टाइम आप रनिंग नहीं करोगे। ये उनके लिए है जो आज से रनिंग स्टार्ट कर रहे हैं, बार बार हम बोल रहे हैं जो आज से रनिंग स्टार्ट कर रहे हैं, आप दोनों टाइम रनिंग नहीं करोगे। एक टाइम आप अपना फुल एफर्ट दोगे और उसके बाद अपनी रिकवरी, क्योंकि रनिंग से ज़्यादा रिकवरी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो पहला डाउट क्लियर हो चुका है आपका कि आपको दोनों टाइम रनिंग नहीं करनी है। अगर आपने शुरुआत की है, पहले से एक दो महीने से दौड़ रहे हो तो फिर अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग दौड़ो, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि भैया सुबह दौड़ें या शाम को। अब देखो क्या होता है कि हम छोटी सी चीज़ यहाँ पे समझा देते हैं आप लोगों को। मान लो आपका वजन ज़्यादा है तो हम बता देते हैं कि वजन ज़्यादा है तो सुबह दौड़ो, लेकिन क्या होता है कि सुबह उतनी एनर्जी नहीं होती हमारे अंदर। अब हमारे अंदर अगर एनर्जी नहीं होगी तो अगर मान लो हम तीन किलोमीटर दौड़ना चाह रहे हैं, वैसे कई लोगों के अंदर होता है, बहुत रेयर केस में होता है कि सुबह आपको एनर्जी ना मिले, क्योंकि सुबह बहुत एनर्जेटिक रहता है माहौल, तो सबसे बेस्ट टाइमिंग तो हम कहेंगे सुबह है भैया, सबसे बेस्ट टाइमिंग, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ लोगों को ये रहता है कि सुबह कुछ लोग जल्दी थक जाते हैं तो वो लोग शाम को जा सकते हैं, क्योंकि आप दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहते हो, शाम को आप रनिंग पे जा सकते हो। लेकिन मेरी जो प्रायोरिटी रहेगी, जिसमें हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि आपको करना चाहिए, वो होगा मेरे लिए सुबह। सुबह बिल्कुल, क्योंकि आप जब खाली पेट होते हो तो जब भी आप देखना आपकी बॉडी हल्की होती है तो आप ज़्यादा रनिंग कर पाते हो। लेकिन अगर आपके अंदर ये दिक्कत है कि आपको कुछ चाहिए ही चाहिए खाने के लिए, आपका मतलब भूख लगती है सुबह दौड़ते समय, तब आप शाम को जा सकते हो, क्योंकि दिन भर आप कुछ ना कुछ खाते रहते हो, ठीक है। वैसे ये कुछ चीज़ें सुबह भी कर सकते हो, सुबह दौड़ने के पहले आप एक केला खा सकते हो या कुछ किशमिश या मुनक्का खा सकते हो, जो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना, उस पर हम कुछ नहीं कहेंगे। सुबह दौड़ रहे हो तब भी ठीक है, शाम को दौड़ रहे हो तब भी ठीक है, लेकिन मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी होती है सुबह, ठीक है। चलो अब आते हैं अपने चालीस दिन के वर्कआउट के ऊपर। देखो चालीस दिन के वर्कआउट, सबसे पहली चीज़ आपको एक टाइम दौड़ना है। दूसरी चीज़, लड़के लड़कियों का वर्कआउट अलग नहीं होगा। तीसरी चीज़, हमेशा हमने कहा है कि आपको जितनी रनिंग की तैयारी करनी है उसका डेढ़ किलोमीटर प्लस जरूर करो। तो लड़कों के लिए हम कहेंगे कि भैया आप दौड़ो कितना, छः किलोमीटर, और लड़कियों के लिए हम कहेंगे कि आप दौड़ो साढ़े तीन किलोमीटर। ये अपना टारगेट बना के चलो।
कि जो टाइम आपको दिया गया है उसमें साढ़े तीन किलोमीटर, मतलब टाइम ज़्यादा हो जाएगा, ऑब्वियसली बात है, छः किलोमीटर, साढ़े तीन किलोमीटर। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़, इस वर्कआउट को समझाने के पहले एक चीज़ यहाँ पे ये समझ लो, आज आपका पहला दिन है, आपने सबसे पहले करनी है स्ट्रेचिंग, डायनेमिक, उसके बाद स्टैटिक, मतलब रनिंग के बाद, ये हमने प्रीवियस वीडियो में बताया, आप देख लेना, डायनेमिक स्ट्रेचिंग और स्टैटिक स्ट्रेचिंग, ठीक है, ये दोनों चीज़ें हो गई। अब जब आपने डायनेमिक स्ट्रेचिंग कर ली, उसके बाद आप रनिंग पे गए, तो पहला दिन है आपका, पहली बात तो, ठीक है। और हाँ, डायनेमिक स्ट्रेचिंग, स्टैटिक स्ट्रेचिंग, इसके ऊपर भी हम वीडियो ले आएंगे, वर्कआउट आपका भले छत पे बताना पड़े वो हम बताएंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले दिन जब आप ग्राउंड पे गए तो आपसे जितना हो सक रहा है सिर्फ उतना करो, पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट पहले दिन देने की जरूरत नहीं है। पहले सात दिन, पहले सात दिन, ठीक है, या पाँच दिन, इस मतलब बीस तारीख तक समझ लो, तो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट देने की जरूरत नहीं है। आप पहले दिन गए, आपसे जितना हो सक रहा है, और पहला चक्कर दौड़ के नहीं करना है, पहले दो चक्कर आपको सिर्फ वॉक करना है। बार बार बोल रहे हैं, कहीं लिख लो, पहले दो चक्कर सिर्फ वॉक करनी है, तीसरे चक्कर से अपने स्टेप इंक्रीज करना चालू करना है। सपोज that हमने मान लिया कि आज आपने बारह सौ मीटर दौड़ पाए, उसे सिर्फ बारह सौ मीटर दौड़ पाए हो, लेकिन दौड़ तभी पाओगे जब शुरुआत के दो चक्कर पैदल चलोगे, सिर्फ पैदल। बार बार कह रहे भेजे में इसको थोड़ा अच्छे से डाल लो, ठीक है। तो क्या आ, भूल गए क्या कह रहे थे, हाँ, आपको क्या करना है, दो चक्कर आप पैदल चले, तीसरे चक्कर में आपको धीरे धीरे रनिंग बढ़ानी है, चौथे चक्कर में आपको स्पीड बढ़ानी है। अब आपके अंदर जितनी क्षमता है आप उतने चक्कर करके बारह सौ मीटर, पंद्रह सौ मीटर या एक किलोमीटर उतना करके आप रुक गए, ठीक है। जब आप रुके तो थोड़ा सा पैदल और आपको चलना है। जैसे ही आपने रनिंग स्टॉप की तो उसके बाद सौ मीटर दो सौ मीटर आपको पैदल चलना है। ये हम इसलिए बता रहे हैं ताकि पैर ना भरें, जो आके घर में लेट जाते हो फिर तीन दिन का गोला नहीं, तो सौ दो सौ मीटर पैदल, उसके बाद फिर आपको स्ट्रेचिंग करनी है, ठीक है। ये एक शेड्यूल चलेगा पाँच दिन तक। अब आपको क्या करना है, पाँच दिन के बाद, पाँच दिन अपने अकॉर्डिंग करो, उसके लिए हम कुछ नहीं कर रहे। इक्कीस तारीख जैसे ही होती है, ये बीस तारीख तक है, इक्कीस तारीख जैसे ही होती है तो इक्कीस तारीख को आपको क्या करना है, इक्कीस तारीख को आपको करना है ये है कि अपना जो भी मान लो तुम्हारा सोलह सौ मीटर, सोलह सौ मीटर कवर हो गया लड़कों का, एक किलोमीटर लड़कियों का, हम ये मान के चल रहे हैं। तो अगले दिन कोशिश ये करो कि चार सौ मीटर या दो सौ मीटर, हमेशा दो के मल्टीपल में, या तो दो सौ मीटर या चार सौ मीटर या छह सौ मीटर, इतना इंक्रीज करने की डेली कोशिश करनी है, डेली कोशिश करनी है। और जब पाँच दिन दौड़ लोगे इतना यूज टू हो जाती है बॉडी। दो सौ मीटर जब आप प्लस करोगे धीरे धीरे आपकी हैबिट बनती जाएगी, वही दो सौ मीटर अगले दिन चार सौ मीटर, फिर छह सौ मीटर, इस तरीके से आप जब लड़कों की बात कर रहे हैं, लड़के जब यहाँ पे पहुंचेंगे कितना, साढ़े तीन किलोमीटर पे, और लड़कियां जब पहुंचेंगी दो किलोमीटर पे, ठीक है। इतना करते करते जब आप इस रूट तक पहुंच जाओगे अपना साढ़े तीन किलोमीटर दो किलोमीटर तक, अब यहीं पे रुक के आपको तीन दिन इसकी प्रैक्टिस करनी है। साढ़े तीन किलोमीटर में आपने स्पीड बनानी है, लड़कों को साढ़े तीन किलोमीटर में स्पीड बनानी है, लड़कियों को दो किलोमीटर में स्पीड बनानी है। अब जब आप इतना कर लोगे फिर उसके बाद आपके अंदर स्टेमिना बनता जाएगा और आप धीरे धीरे अपना दो सौ, चार सौ मीटर, छः सौ मीटर इंक्रीज करते करते चले जाओगे। लेकिन ध्यान रखना, पाँच दिन आप अपने हिसाब से दौड़ो जैसे भी आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड कर रही। पाँच दिन के बाद डेली डेली प्लस करना है, चाहे 200 मीटर ही प्लस करो, चाहे दौड़ नहीं पा रहे हो पैदल प्लस करो, लेकिन प्लस करना पड़ेगा, वरना नहीं बात बनेगी, क्योंकि ये खेल स्टेमिना का है। अब आ जाते हैं अपने वर्कआउट के ऊपर। बहुत सीधा सा वर्कआउट है, ज़्यादा टाइम है नहीं अपने पास, तो इसलिए वर्कआउट भी उतना नहीं होगा। चालीस दिन के वर्कआउट में हमने तीन दो शिफ्ट में बांटा है। पहला है मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, दूसरा है आपका ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे में आपको क्या करना है, आपको करनी है कोर स्ट्रेंथ ट्रेनिंग। आ, मतलब आपको हम क्या बताएं कि जैसे आपने रनिंग पूरी कर ली, ठीक है, रनिंग पूरी कर ली, उसके बाद रनिंग अपनी पहले, उसके बाद आपको क्या करना है, कोर वर्कआउट, मतलब पेट की एक्सरसाइज आपको करनी है। हमारे चैनल पे आपको मिल जाएंगे, आप देख लो। उसके साथ स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ में क्या करना है आपको, पुशअप्स, पुलअप्स और स्क्वाट्स। पुशअप्स आप जानते हो, ठीक है, स्क्वाट्स भी आप जानते हो और पुलअप्स भी जानते हो, तो तीनों आपको एक्सरसाइज परफॉर्म करनी है अपनी क्षमता के अनुसार। यहाँ पे हम रेप्स या सेट्स नहीं लिख रहे हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग करो, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहले तीन दिन का, मतलब एक तीन पाँच, और ये हो गया दो चार छः, इसका मतलब ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। मतलब पहले एक दिन ये किया, दूसरे दिन ये, फिर तीसरे दिन ये, फिर चौथे दिन ये, पांचवें दिन ये, छठवें दिन ये। अब ये जो ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को आप करोगे, ये थोड़ा सा स्पीड पे काम करेंगे हम, ठीक है। स्पीड पे किस तरीके से काम करेंगे, आप स्प्रिंटिंग कर सकते हो। अब जिनका वजन है वो तो स्प्रिंटिंग नहीं कर पाएंगे, तो उनके लिए ये है कि भैया आप क्या करो, हाई नीज लगा लो इसकी जगह। क्या करोगे, इसकी जगह हाई नीज, हाई नीज इसकी जगह लगा लो। उसके साथ साथ आप लगा लो हाई नीज के साथ साथ आप लगा लोगे जंपिंग जैक, जंपिंग जैक। थोड़ा सा हाई इंटेंसिटी वर्कआउट कराना पड़ेगा, ठीक है। आप जो लोग दौड़ पा रहे हैं वो 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, तीनों में से कोई भी कर सकते हैं स्प्रिंटिंग, जो भी आपके लिए सुटेबल हो। दूसरा प्लस माइनस वॉक, चार सेट करने हैं। अब प्लस माइनस वॉक क्या होती है, जैसे ये आपका ग्राउंड है 400 मीटर का, आप पहले गए तो आपने 100 मीटर प्लस किया, मतलब 100 मीटर आपने रनिंग की। पूरा ये बता रहे हैं, जब पूरी आपकी रनिंग हो जाती है उसके बाद का वर्कआउट है ये, रनिंग के बाद का, ठीक है। पहले आपने ये प्लस किया, उसके बाद आपने ये माइनस किया। माइनस का मतलब क्या होता है, माइनस का मतलब ये होता है 100 मीटर आप प्लस गए, 100 मीटर आराम से, फिर 100 मीटर प्लस, फिर 100 मीटर आराम से। ये 400 मीटर का आपका पूरा ट्रैक तैयार हुआ। इसके चार रेपिटेशन लगाने हैं। इस तरीके से चार मही-, चालीस दिन में रेस कंप्लीट हो पाएगी। और क्या लगता है तुम्हें कि हमने बोर्ड पे लिख दिया इतना आसान है? बिल्कुल आसान नहीं है। इसके लिए भोजन पे ध्यान अच्छा खासा देना पड़ेगा, जिसके लिए हम कल डाइट के लिए वीडियो लाएंगे। तो आज के वीडियो को हम यहीं एंड कर रहे हैं, और जो लोग भी फॉलो कर रहे हैं उसको हमें कमेंट करके ज़रूर बता देना कि क्या हेल्प मिल रही है तुम लोगों को, ताकि हम इस तरीके की वीडियो और लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।